संबंधित प्रमुख घटनाएं देखिएगा। गौतम बुद्ध से संबंधित घटनाएं, बहुत शानदार बिंदु है ये, यहां से क्वेश्चन भी आता है। कैसे देखो, इनके जीवन की चार बड़ी घटनाएं। एक तो आपको पूछा जाता है महा महाभिनिष्क्रमण, एक तो इनके जीवन से रिलेटेड ये घटना है महाभिनिष्क्रमण। एक इनके जीवन से रिलेटेड घटना है निर्वाण। एक घटना है धर्मचक्र परिवर्तन, और एक है महापरिनिर्वाण। सबसे पहले तो ये घटनाएं क्या है ये समझिए, क्योंकि कई बार एग्जामिनर क्या करता है कि डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपको पूछता है। जैसे महापरिनिर्वाण का मतलब है इनकी मृत्यु हुई थी। धर्मचक्र प्रवर्तन का मतलब है कि इन्होंने प्रथम उपदेश दिया था, उस घटना को क्या कहा गया है इतिहास में, धर्मचक्र प्रवर्तन। निर्वाण का मतलब है कि इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ज्ञान की प्राप्ति। और महाभिनिष्क्रमण का मतलब है इन्होंने गृह त्याग किया। तो कई बार तो क्या होता है, एग्जामिनर डायरेक्ट यहां से क्वेश्चन पूछता है कि गौतम बुद्ध द्वारा प्रथम उपदेश देना किस प्रकार की घटना है, तो आपको याद रखना है धर्म चक्र प्रवर्तन। या आपको पूछता है गौतम बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है, महाभिनिष्क्रमण। या फिर आपको ऐसे पूछेगा कि गौतम बुद्ध से संबंधित महाभिनिष्क्रमण क्या है, तो आपको याद रखना है जो गृह त्याग किया था इन्होंने उसे क्या कहा गया है, महाभिनिष्क्रमण। याद रखिएगा, यहां से और भी बड़े शानदार शानदार क्वेश्चन आपके लिए होते हैं। जैसे इन्होंने कौन सी आयु में महाभिनिष्क्रमण महाभिनिष्क्रमण किया था, यानी कि गृह त्याग किया था, तो आपको याद रखना है उनतीस वर्ष की आयु में, उनतीस वर्ष की आयु के अंदर इन्होंने अपना गृह त्याग कर दिया था। दूसरा और क्वेश्चन बनता है कि इनको निर्वाण यानी कि महाज्ञान की प्राप्ति कहां हुई थी, तो याद रखिएगा बोध गया में, बोध गया में। अच्छा, यहां पर एक फैक्ट और भी बनता है कि इनको ये जो ज्ञान की प्राप्ति है कि किस वृक्ष के नीचे हुई थी, तो आपको याद रखना है पीपल वृक्ष के नीचे, लेकिन आपके लिए यहाँ से एक क्वेश्चन है, जिस पीपल वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को महाज्ञान की प्राप्ति हुई थी, इसको किसने काट दिया था? किस शासक द्वारा इसे काट दिया गया था? ये कमेंट करके बताना आप। और यहाँ पर धर्म चक्र परिवर्तन यानी कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था, तो आपको याद रखना है इन्होंने अपना जो प्रथम उपदेश है वो सारनाथ में दिया था। कहाँ पर दिया था? सारनाथ में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। महापरिनिर्वाण का मतलब है इनकी मृत्यु हुई, और इनको महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा कुशीनगर में। कुशीनगर के अंदर इनकी मृत्यु हुई। सारनाथ के अंदर इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया और बोध गया के अंदर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। याद रखिएगा इनसे संबंधित एक स्थान और भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो है आपके गौतम बुद्ध की जन्मस्थली। और गौतम बुद्ध की जो जन्मस्थली है वो कौन सी है? तो आप कहेंगे सर गौतम बुद्ध की जो जन्मस्थली है वो है आपके लुम्बिनी गाँव। कहाँ पर है ये? तो याद रखिएगा नेपाल के नेपाल के कपिलवस्तु। अब यहाँ से आपके एग्जाम के लिए बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। कौन कौन से? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा इन क्वेश्चनों को। गौतम बुद्ध से संबंधित जो घटनाएँ हैं, महाभिनिष्क्रमण, निर्वाण, धर्म चक्र परिवर्तन और याद रखिएगा महापरिनिर्वाण। चारों ही बिंदु बड़े इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, जहाँ से आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। और इसके अलावा इनकी जन्मस्थली तो वैसे ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। इसीलिए तो आप गौतम बुद्ध का अन्य नाम भी पढ़ते हैं, जैसे इनके बचपन का नाम तो आप क्या पढ़ते हैं? आप कहेंगे सर बचपन का जो नाम है वो तो है सिद्धार्थ, लेकिन इनका उपनाम क्या पढ़ते हैं आप? आप कहेंगे sir light of Asia, Asia का ज्योतिपुंज। ये किस वंश के हैं? तो आप कहेंगे शाक्य वंश के। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इनका जन्म कब हुआ? आप कहेंगे सर पांच सौ तिरसठ बीसी में। लीजिए, अब आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके एग्जाम के अंदर यहाँ से कोई ना कोई फैक्ट जरूर पूछा जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। अब वो चाहे आप निर्वाण की तरफ से पूछे या धर्म चक्र परिवर्तन पूछे या गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है वो पूछे, या फिर इनकी मृत्यु या फिर इनको महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ, ठीक है। बताइए सारी चीज क्लियर है? कमेंट करके बताइएगा, सब क्लियर है, समझ में आ गया?
ठीक है, हम्म, चलिए चलिए तो स्टार लगा लीजिएगा, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आना तय है सौ परसेंट। ठीक है, चलिए शाबाश।